Use of either, neither, either or, neither nor, neither, either, इन सभी का प्रयोग कैसे किया जाता है आज के इस वीडियो में इसका प्रयोग सीखेंगे। Use of either, either का मतलब है कोई दो। ईदर एक ऐसा वर्ड है जिसका प्रयोग अलग-अलग तरीके से किया जाता है, अलग-अलग मीनिंग के साथ। तो इसका पहला मीनिंग है कोई दो। अब इसे हम प्रयोग करते हैं सेंटेंस में, वो किसी दिन काम कर सकती है। या पर किसी दिन से मतलब यहाँ पर यह है कि ऑप्शन है दो दिन का और दो दिन में से वो कोई भी दिन कर सकती है, पहला दिन भी कर सकती है, दूसरे दिन भी कर सकती है। तो सेंटेंस कैसे बनेगा, she can work either day. Either day मतलब दो ही दिन है और दोनों में से कोई भी दिन। जैसे इसे समझ सकते हैं, जैसे पंद्रह तारीख है और सोलह तारीख है, तो ये दो दिन है, दो तारीख है। यहाँ पर पंद्रह और सोलह ये दोनों में से किसी भी तारीख को किसी भी दिन वो काम कर सकती है। रोहित कोई किताब खरीदेगा, सेंटेंस बनेगा Rohit will buy either book. इससे मतलब यहाँ पर यह है कि यहाँ पर दो किताबें हैं। जैसे आप समझ सकते हैं, एक है हिंदी और दूसरा है इंग्लिश। हिंदी और इंग्लिश है, दो ही किताब है, दोनों में से वो कोई किताब खरीद सकती है, खरीद सकता है। या तो वो शायद तो हिंदी खरीद सकता है, शायद तो वो इंग्लिश खरीद सकता है। तो सेंटेंस बनाएंगे इसे कि Rohit will buy either book. मेरा भाई कोई कोर्स ज्वाइन करेगा, दो कोर्स है, तो सेंटेंस यहाँ पर बनेगा my brother will join either course. तो इधर वहां पर प्रयोग करेंगे जहां पर ऑप्शन दो हो लेकिन दोनों में से कोई भी कर सकता है। कोई भी किताब पढ़ो, तो रीड इधर बुक मतलब दो किताब है, जो मर्जी जो बुक तुम्हें पसंद है वो किताब तुम पढ़ो। नीदर, नीदर का मतलब है ना तो ये ना तो वो। अब इस सेंटेंस में प्रयोग करते हैं इस प्रकार से कि कोई भी रूम खाली नहीं है, तो यहाँ पर नीदर का प्रयोग आ रहा है। तो यहाँ पर इसका मीनिंग क्या आ जाएगा, कोई भी नहीं। यहाँ पर बोल सकते हैं कोई नहीं, ऐसे बोल सकते हैं नीदर मीन्स, क्योंकि यहाँ पर कोई भी नहीं का मीनिंग आ रहा है। क्योंकि नीदर भी एक ऐसा वर्ड है जिसका प्रयोग अलग-अलग तरीके से अलग-अलग मीनिंग के साथ किया जाता है। ना तो ये ना तो वो भी होता है, जो आप आगे सीखेंगे। जैसे नीदर रूम इज वैकेंट मतलब मेरे पास दो रूम था, मेरे पास दो रूम्स है और मैंने कहा दोनों में से कोई भी खाली नहीं है, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं नीदर रूम इज वैकेंट।
कोई कुर्सी टूटी हुई नहीं है तो सेंटेंस बनेगा नीदर चेयर इज ब्रोकन. मेरे पास दो कुर्सियां हैं और मैंने कहा कोई भी कुर्सियां टूटी हुई नहीं है या कोई भी कुर्सी टूटी हुई नहीं है, तो neither chair is broken. Neither chair means कोई भी कुर्सी, लेकिन दो ही कुर्सी है, दोनों में से कोई भी कुर्सी टूटा हुआ नहीं है। कोई बच्चा नहीं रो रहा है, नीदर चाइल्ड इज क्राइंग। यहाँ पर नीदर चाइल्ड से मतलब यहाँ पर यह है कि कोई भी दो बच्चा है और दो बच्चे में से कोई भी नहीं रो रहा, दोनों खेल रहे हैं, ऐसे बोल सकते हैं। नीदर के बाद जो नाउन आएगा वो नाउन सिंगुलर होगा और जैसा सब नाउन रहेगा उसी के अनुसार वर्ब भी आएगा। कोई लैपटॉप अच्छा नहीं है, नीदर लैपटॉप इज गुड। यहाँ पर देखिए कोई लैपटॉप मतलब एक तो है एचपी का और एक है लेनोवो का, ऐसे समझ सकते हैं, और दोनों का दोनों लैपटॉप अच्छा नहीं है, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि neither laptop is good. Either dot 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 और इसका मतलब है या तो ये या तो वो, जैसे ईदर क्लाउज और क्लाउज प्रयोग करते हैं। सेंटेंस देखते हैं, या तो वो या तो तुम सुबह में टहलते हो, either he or you walk in the morning. तो इधर के बाद यहाँ पर नाउन या प्रोनाउन आएगा, फिर और आएगा, फिर इसके बाद नाउन या प्रोनाउन आएगा, और लास्ट वाला जो नाउन या प्रोनाउन आएगा एज ए सब्जेक्ट उसी के अनुसार वर्ब भी आएगा, क्योंकि अगर ही को अगर हम माने तो वर्क्स करना होगा और अगर यू को माने तो वर्क करना होगा। तो यहाँ पर ग्रामर के अनुसार माना जाता है कि जो वर्ब के नजदीकी सब्जेक्ट होगा, नजदीकी नाउन या प्रोनाउन होगा, वही माना जाएगा कि वर्ब कैसा आएगा। या तो वो पैसे देगी या तो वो रूम खाली करेगी। यहाँ पर ऐसे हम बोलते हैं ना, या तो तुम ये काम करो या तो तुम बाजार जाओ, या तो अंग्रेजी सीखो या तो नौकरी छोड़ दो, ऐसे हम बोलते हैं। तो सेंटेंस बनेगा कैसे, either she will give money or she will vacant the room. यहाँ पर ये रूम खाली करेगी मतलब वैकेंट करेगी, एम्प्टी करेगी। या तो अंग्रेजी सीखो या तो नौकरी छोड़ दो। तो सेंटेंस बनेगा either learn english or leave the job. Leave verb है जैसे कि लर्न है, तो इधर के बाद यहाँ पर यह आ जाएगा, ये क्लाउ आप बोल सकते हैं इंपरेटिव सेंटेंस है ये। इसके बाद और के बाद भी कोई इंपरेटिव सेंटेंस है, और ये इधर और जो है ये सेंटेंस में पार्ट्स ऑफ स्पीच के अकॉर्डिंग ये कंजंक्शन है, जो कि आप यहाँ पर समझ सकते हैं। कंजंक्शन का काम है कनेक्ट करने का, ज्वाइन करने का, जोड़ने का।
या तो बाजार जाओ या तो कुछ काम करो, either go to market और do some work. तो ऐसे ही सेंटेंसेस बना सकते हैं कई सारे। Use of neither dot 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 nor, इसका मतलब है ना तो ये ना तो वो। जैसे neither dot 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 nor dot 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 verb object होगा। जैसे सेंटेंस देखते हैं, ना तो रवि ना तो तुम वहां जा रहे हो, नेगेटिव वर्ड है इसलिए एक्स्ट्रा में नॉट नहीं लगाएंगे। Neither Ravi nor you are going to going there, neither Ravi nor you are going there, ना तो रवि ना तो तुम वहां जा रहे हो। ना तो वो ना तो अमन मुझे पैसे दिया, neither she nor Aman gave me money. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसा भी टेंस होगा उसके अनुसार बनाएंगे, लेकिन इतना जो पार्ट है, ये अमन तक जो पार्ट है, ये पार्ट आपके सेंटेंस प्रेजेंट का हो, पास्ट का हो या फ्यूचर का हो या मॉडल वर्ब से हो, किसी का भी हो, वो ऐसे ही बनेंगे। न तो मैं तुमसे मिलूंगा न तो मैं तुमसे बात करूंगा, तो सेंटेंस बनेगा neither I will meet you nor I will talk to you. ऐसे हम बोलते हैं जब लोग किसी से एंग्री हो जाते हैं तो बोलते हैं ना तो मैं तुमसे मिलूंगा ना तो मैं तुमसे बात करूंगा। तो इंग्लिश में इसे बोलेंगे neither I will meet you nor I will talk to you. ना तो वे लोग कोई काम करते हैं ना तो वे लोग पढ़ाई करते हैं, तो सेंटेंस बनेगा neither they do some work या एनी वर्क, ऐसे बोल सकते हैं, नोर दे स्टडी। यहाँ पर देखिए सम वर्क आप यहाँ पर बोल सकते हैं, एनी का प्रयोग नेगेटिव या इंट्रोगेटिव में यूज किया जाता है। Either of मीन्स कोई, जैसे सेंटेंस बनाते हैं कोई टेबल टूटा है, यहाँ पर इधर से मतलब है कोई से मतलब कोई दो, और कोई मतलब दो मतलब कैसे बोल सकते हैं, either of tables is broken, मतलब कोई टेबल टूटा है, दो टेबल है, दोनों में से कोई। कोई किताब मददगार है, either of the books is helpful. यहाँ पर इस बातों को ध्यान रखना है कि either of के बाद जो ये नाउन आएगा ये नाउन प्लुरल होगा, लेकिन वर्ब जो होगा वो वर्ब सिंगुलर होगा। आखिर क्यों? क्योंकि यहाँ पर बुक्स में से कोई दो, टेबल में से कोई दो की बात हो रही है, यहाँ पर सबकी बात नहीं हो रही है, कोई दो की बात हो रही है। यहाँ पर आप सिंगुलर इसे मानते हैं कोई, मतलब जैसे आप समझ सकते हैं यहाँ पर हमारे पास दो किताबें हैं, दो किताबें मेरे पास, और मैंने कहा कोई किताब मददगार है, तो हमारे पास किताब तो दो है, लेकिन दो में से हम किसी एक की बात कर रहे हैं। यहाँ पर ऐसा कुछ मीनिंग है। जब ऐसा कुछ मीनिंग है दो में से एक, तो यहाँ पर इधर कंफर्म कर रहा है कि एक है, एक है तो इसी के अनुसार वर्ब आएगा इज या फिर वाज पास्ट में।
कोई लड़का यहाँ आएगा, either of the boys will come here. यहाँ पर दो लड़का हो जाएगा तो यहाँ पर बॉयज करना होगा, लेकिन किसी एक लड़के की बात है। जब सेंटेंस पास्ट या फ्यूचर में होता है तो कोई हमको दिक्कत नहीं होता, प्रेजेंट में थोड़ी सी दिक्कत होती है कि आपको इसे मार do does के अनुसार आपको देखना होता है, वी वन वी फाइव के अनुसार देखना होता है। कोई लड़की अंग्रेजी बोलना जानती है तो either of the girls knows how to speak English. तो मतलब यहाँ पर यह है कि दो लड़कियां हैं, दोनों में से कोई एक जानती होगी। इधर मीन्स दोनों में से कोई भी, जैसे हम सेंटेंस बनाते हैं कोई भी फोन अच्छा है, इधर फोन इज गुड, या बद के कोई फोन मतलब दोनों में से कोई भी। कोई भी लड़की खाना पका सकती है, मैंने कहा कितने लड़कियां यहाँ पर और कौन-कौन खाना पका सकती है, तो यहाँ पर लड़कियां दो ही हैं और वो किसी ने कहा कोई भी लड़की खाना पका सकती है, मतलब जिसको आप चाहें उससे खाना पकाने के लिए ले जा सकते हैं, उससे खाना पकवा सकते हैं। तो सेंटेंस बनेगा either girl can cook food. मुझे कोई गाय पसंद है, तो सेंटेंस क्या बनेगा, आई लाइक इधर का, दोनों में से कोई भी काउ जो भी दे दो, चाहे ये वाला दे दो या वो वाला दे दो, कोई भी दे दो, मुझे सब पसंद है। वो किसी दिन आएगा, he will come either day, he will come either day, वो किसी दिन आएगा। तो ऐसे हम सेंटेंसेस बना सकते हैं। कोई भी लड़का यह कर सकता है, either boy can do it, तो ऐसे सेंटेंसेस बना सकते हैं। नीदर मीन्स दोनों में से कोई नहीं, जैसे हम बोलते हैं कोई भी लड़की यहाँ नहीं आई, नीदर गर्ल कैम हेयर। कोई भी किताब उपयोगी नहीं है, नीदर बुक इज यूजफुल। यह बद गए सेंटेंस जो है दो किताबें, दोनों में से दोनों के किताब फालतू हैं, दोनों के दोनों किताब अनयूजुअल है। कोई भी लड़का परीक्षा पास नहीं किया, मतलब एग्जाम तो दिया था चार ने, लेकिन चारों में से किसी ने पास नहीं किया, चारों के चारों फेल हो गए। तो सेंटेंस बनाएंगे neither boy pass the exam. कोई, मैं कोई भी कलम नहीं खरीदूंगा, I will buy neither pen. कोई, वो कोई किसी भी दिन नहीं जाएगा, he will go neither day. तो ऐसे ही सेंटेंसेस हम बना सकते हैं, कई सारे सेंटेंसेस बना सकते हैं। जब हाँ में हाँ मिलाना हो तो इधर का प्रयोग करते हैं, जैसे वो खाना पका रही है, she is cooking food generally बोलते हैं। अगर बोलना हो कि मैं भी खाना पका रही हूँ तो बोलेंगे या अमन भी खाना पका रहा है, तो Aman is cooking food either, ऐसे बोल सकते हैं। मैं बाजार जा रहा हूँ, I am going to market, मैं भी बाजार जा रहा हूँ, I am going to market either.
वे लोग क्रिकेट खेल, वे लोग क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं, तो सेंटेंस बनेगा they are not playing cricket, वे लोग क्रिकेट नहीं खेल रहे हैं। अब किसी ने कहा मैं भी नहीं खेल रहा हूँ, I am not playing either, तो ऐसे सेंटेंसेस हम आसानी से बना सकते हैं। इसी बार से नीदर का भी यूज है जब ना में ना मिलाना हो। किसी ने कहा मैं ये पसंद नहीं करता हूँ, तो मैं भी नहीं करता हूँ। मैं नशा नहीं करता हूँ, तो मैं भी नहीं करता हूँ। उसने ये काम नहीं किया तो मैंने भी नहीं किया, जब ना में ना मिलाना हो। ऐसे वे लोग मैच नहीं जीता, they did not win the match, तो मैंने कहा नीदर डिड आई, मैंने भी नहीं जीता। मैं वहां नहीं जाऊंगा, I will not go there, अब किसी ने कहा मैं भी नहीं जाऊंगा, नीदर विल आई. तुम स्कूल नहीं गया, you did not go to school, अब किसी ने कहा मैं भी नहीं गया, नीदर डिड आई. तो सेंटेंस में जैसा भी आपका वर्ब होगा, जैसा आपके टेंस होगा, उसके अनुसार बना सकते हैं, सेंटेंसेस आसानी से बना सकते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.